ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था, मतलब पहले ही हमें ये स्टेज मिला कि हमने ऐसा कलेक्शन, ये कलेक्शन नहीं, एक परफॉर्मेंस आर्ट था जिसको हम बोलेंगे। तो ऐसा नहीं है कि हम बहुत कॉन्फिडेंट थे इस कलेक्शन को लेके, हमें लास्ट मोमेंट तक ये लग रहा था हम बहुत ट्रोल फेस करने वाले हैं, क्योंकि जब हमारी कलेक्शन स्टेज पे जाएगी शायद लोग बोलेंगे ये सब क्या है। लेकिन हमने अपना माइंड प्रिपेयर ऐसे किया और हमने लोगों का माइंड ऐसे प्रिपेयर किया, हमने एक कलेक्शन नोट बनाया जिसमें हमने लिखा कि जो कलेक्शन हम सामने लाने जा रहे हैं आप लोगों के, वो एक कलेक्शन नहीं, एक परफॉर्मेंस आर्ट है जिसके थ्रू हम ऑडियंस तक ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं कि एनवायरनमेंट के रिलेटेड मैसेज पहुंचाना चाहते हैं उनको, या ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं उनको कि ये ज़रूरी नहीं है कि आप महंगे से महंगे कपड़ा पहनो, आप लोग सस्ते से सस्ता कपड़ा पहन सकते हो, लेकिन उसको डिज़ाइन उस तरीके से कर सकते हो कि वो बहुत ही खूबसूरत दिखे। तो हमारा मशवरा ये था लोगों को। फिर जो ही हमने अपनी कलेक्शन सामने लाई तो लोगों ने बहुत ही ज़्यादा अप्रिसिएशन दी, जिसकी हमें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, क्योंकि हमें याद है शो से दो मिनट पहले तक हम चेंजेस करते जा रहे थे, करते जा रहे थे, जबकि हमारे जो बाकी डिज़ाइनर्स वहाँ पर थे, बहुत बड़े बड़े डिज़ाइनर्स थे, वो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ वहाँ पे थे, उनको पूरी तैयारी थी, हमें नहीं थी उतनी, क्योंकि हमें छोटी छोटी बात पे डर लग रहा था, हम क्या करें, हमारी उतनी अच्छी कलेक्शन नहीं है, या पता नहीं लोगों का क्या रिस्पॉन्स रहेगा इस कलेक्शन पे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सबका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा वहाँ पे। और उसके बाद जो ही शो ख़त्म हो गया, उसके बाद भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स रहा लोगों का। मतलब हमारे पास आ रहे थे लोग, पूछ रहे थे बार बार, आप लोगों को आइडिया कैसे आया, बनाया कैसे। तो हमने बताया उनको कि हमें छः महीने से ज़्यादा हमें लगी है ये कलेक्शन बनाने में, क्योंकि हम लोगों को ये वेस्ट मटेरियल जमा करना पड़ा था और ये ऐसा मटेरियल था जो बनाना आसान नहीं था। जैसे अगर हम लोग कोई भी सूट वगैरह बनाना किसी टेलर के पास ले जाते हैं तो वो इजीली बना सकता है, लेकिन अगर यही सामान हम टेलर के पास लेके जाते वो नहीं बना पाता ये सारी चीज़ें। इसलिए हमें इस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी।
पहले जब पहुँचे तो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि पहली बार इतने बड़े माध्यम पे कश्मीर कश्मीर रिप्रेजेंट हो रहा है, तो बहुत अच्छा लगा हमें। मैं अपने साथ अपने दो कॉलीग्स के साथ था तो बहुत अच्छा भी लगा और बहुत मतलब कि दोस्त के साथ चल रहा था तो बहुत अच्छा लगा। स्ट्रेसफुल भी था बट मतलब कि बहुत मज़ा आया। पैशन एक होता है तो काम करने में बहुत मज़ा आता है एंड अच्छा भी लगता है। तो स्ट्रेसफुल तो था ही था ही, बट इट ऑल्सो हमें बहुत प्राइड थी अपने दूसरों पे कि हम कश्मीर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इतने बड़े स्टैचर पे, तो वही सारा मिक्स्ड फीलिंग्स चल रहे थे।
कितना डिफरेंस लगा आपको वहाँ के एनवायरनमेंट और यहाँ के?
यहाँ के और वहाँ के एनवायरनमेंट तो थोड़ा सा ज़्यादा डिफरेंस था इन माय ओपिनियन। मुझे लगा थोड़ी गर्मी थी, लेकिन स्टैचर जो हमें स्टेज मिला था काफ़ी बड़ा था।
एंड काफ़ी ऐसा बोला जाता है कि कश्मीर में बहुत टैलेंटेड लोग होते हैं, बट उनको अपॉर्चुनिटी मिलता नहीं है। सो, हमें जब वो अपॉर्चुनिटी मिला और इतने बड़े ग्रैंड स्टेज पे, बहुत खुश सलामत थे हम, बहुत ग्रेटफुल थे और बहुत थैंकफुल थे। तो हमने अच्छी तरह से देखा, हमने घर में भी काम किया, लेकिन हमने अच्छी तरह से जो भी हुआ हमने अपना बेस्ट दिया और हमने कश्मीर को अच्छी तरह से रिप्रेजेंट किया।
कितना
फैशन डिज़ाइनिंग मेरा एक ड्रीम था, मेरा एक सपना था बचपन से। मुझे अभी भी याद है मैं कैसे अपने नए सॉक्स काटती थी अपनी डॉल्स के लिए कपड़े बनाने के लिए। मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था इसमें बचपन से ही। हमने सोर्स स्टार्ट करना, चीज़ें हमने स्टार्ट की सोर्स करना छः महीने पहले, और हम लोग हर एक जगह हमने खुद सोर्स किया। हमने देखा कि जो लोग हैं वो लोग पेपर कप्स का यूज़ करते वहीं पे फेंक देते हैं। हम वहाँ गए, हमने वो उठाए वहाँ से, हमने उनको क्लीन किया है, हमने वो रखे हैं। हमने ये देखा कि बलून सेलर जो है वो बलून जो उसके वेस्ट है वो फेंक रहा है वहाँ पे, हमने वो उठा के लाए हैं। हमने सीमेंट बैग्स फैक्ट्री से ला के उठाए, उनसे ड्रेसेस बनाए। तो बहुत मुश्किल रहा है, लेकिन ओवरऑल ए गुड एक्सपीरियंस।
तो आपको लगा कभी कि नहीं हो पाएगा?
लगा बहुत बार, क्योंकि वहाँ पे जो सारे शो में जो था वहाँ पे सारे ब्राइडल ब्राइडल कर रहे थे और वो बहुत एक्सपेंसिव मटेरियल यूज़ कर रहे थे। हम क्या कर रहे थे, हम गार्बेज से कर रहे थे। हम लोग उन डिस्कार्डेड आइटम्स कर रहे थे जो लोग लोग फेंक रहे थे, हम उससे कलेक्शन बना रहे थे और वो भी नेशनल लेवल पे प्रेजेंट करने वाले थे। तो बहुत बार लगा कि गिव अप करेंगे, लेकिन हमने किया नहीं।
वहाँ पे लोगों का क्या रिएक्शन लगा जब आपके डिस्प्लेस देखे?
पहले तो हम भी बहुत नर्वस थे कि क्या रिएक्शन रहेगा, लेकिन जब वो लोग एक्चुअली वो लोग बोर हो गए थे ब्राइडल ब्राइडल देख के, और फिर जब हमारा शो आया, जब हमारी मॉडल्स ने वॉक किया, एवरीवन वाज शॉक्ड। वो लोग बहुत खुश थे, बहुत एक्साइटेड थे और बहुत खुश भी थे हमारे लिए, क्योंकि ये पहली बार है कोई जे एंड के से नेशनल लेवल पर प्रेजेंट कर रहा है कोई ऐसा शो, और वो भी ब्राइडल नहीं, समथिंग एल्स, समथिंग डिफरेंट। तो अच्छा रिस्पॉन्स था लोगों का और अच्छे सब ने अच्छे से बिहेव किया और सब खुश थे हमारे लिए कि जे एंड के से कोई आया है, कश्मीर से कोई आया है।
एग्जिट पोल 2024 एक जून शाम छह बजे से लोकसभा चुनाव के नतीजे चार जून सुबह सात बजे से। देखिए चुनाव नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, सबसे सटीक, केवल अमर उजाला पर। Amar Ujala dot com.